नमस्कार, मेरा नाम है शिवपूजन चौहान और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel education the third eye. देखिए, आज का जो हमारा टॉपिक है, हम ठोस अवस्था ही पढ़ रहे थे। इसमें जो हमारा टॉपिक है आज का, ठोसों में संवृत संकुलन, Close packing in solids, यानी solid के जो परमाणु, अणु या आयन है ये किस प्रकार से क्लोज रहते हैं, यानी बंद रहते हैं। तो सबसे पहले देखिए कि ये कितने प्रकार से होती है। तो ठोसों में जो Close packing होती है वो तीन प्रकार से होती है। एक तो एक बिंब में One dimension, और एक द्विविम में Two dimension, और एक त्रिविम में यानी Three dimensions में होती है। तो सबसे पहले हम दो की चर्चा करते हैं। एक बिंब में संकुलन, close packing in one direction. अब वन डायरेक्शन मतलब जब कण क्या हो, एक ही अक्ष पर स्थित हो। जैसे देखिए ये कण क्या है, एक ही, अगर यहां से हम अक्ष ड्रा करें तो एक ही अक्ष पर क्या है, ये कण स्थित है, दूसरे अक्ष की जरूरत नहीं पड़ रही है। तो इसे क्या कहेंगे, One dimension packing. अब देखिए इसमें एक कण, जैसे ये बीच का कण हम ले रहे हैं, तो इसके संपर्क में कितने कण हैं, एक और दो, दो कण संपर्क में है। तो इसमें जो One dimension में परमाणु की समन्वय संख्या, Coordination Number जो होता है वो दो होता है। समन्वय संख्या, समन्वय संख्या कितनी होगी इसमें, दो होगी। इसी को क्या कहते हैं, coordination number. Coordination number, coordination number होता क्या है, किसी भी पैकिंग में कोई भी परमाणु अपने नजदीक जितने परमाणुओं से टच करता है, जितने परमाणुओं से टच करता है या संपर्क में रहता है, उसी को क्या कहते हैं, Coordination Number. जैसे इसमें कोई भी आप परमाणु लेंगे तो उसके संपर्क में दो ही परमाणु आएंगे, तो इसकी समन्वय संख्या यानी Coordination Number कितना होगा, दो होगा। तो ये तो हो गया एक बिंब में संकुलन, close packing in one dimension. दूसरा जो आपका है द्विविम में संकुलन, close packing in two dimensions. जब हमें दो अक्षों की जरूरत पड़े पैकिंग को समझाने के लिए, तो वहां क्या होता है, द्विविम संकुलन होता है। अब देखिए इसमें, इसमें close packing in two dimension two प्रकार से होती है, एक वर्ग संवृत संकुलन और एक षटकोणीय संवृत संकुलन। अब देखिए जब ये देखिए दो अक्ष हैं आपके, यक्ष और वाई अक्ष, यक्ष अक्ष और वाई अक्ष। अब इसमें आप देखेंगे तो जो आपकी ये देखिए पहली रो है, ये एक्स अक्ष पर है, और उधर ऊपर जाएंगे तो ये वाई अक्ष पर है। तो वर्ग संवृत संकुलन में क्या होता है कि जैसे ये आपका परमाणु है पहली रो का, उसी के ऊपर यानी एक ही रेखा में परमाणु क्या होते हैं, स्थिर रहते हैं। ये देखिए इधर से चाहे देखिए चाहे इधर से, ये सब एक ही रेखा में क्या है, स्थित है। और इनके बीच का ये जो रिक्त स्थान है, ये देखिए ये आपका क्या है, रिक्त स्थान है, जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, वाइड। तो ये Voids जो होते हैं इनका आकार क्या होता है, टेट्रागोनल होता है, टेट्रागोनल होता है, गोनल। अब इसमें अगर Coordination Number की बात की जाए, जैसे हम इस परमाणु को ले रहे हैं, देखिए ये परमाणु, अब ये निकटतम कितने परमाणुओं से टच कर रहा है, तो आप कहेंगे एक दो तीन चार, तो ये चार परमाणु से टच कर रहा है, तो इसका Coordination Number कितना होगा, चार होगा। अब इसको वर्ग संवृत संकुलन क्यों कहते हैं, देखिए अब इस परमाणु के केंद्र से जितने भी परमाणु टच करें सबको आपस में मिलाएंगे। ये देखिए इसका केंद्र यहाँ, और इससे इसका केंद्र यहाँ, और इससे इसका केंद्र यहाँ, एक गलती हो, देखिए इससे इसका केंद्र जो है यहाँ, ये टच कर रहा था ना, और इससे इसका केंद्र यहाँ। तो आप देखेंगे कि एक प्रकार की कौन सी आकृति बन रही है, वर्ग की आकृति बन रही है। तो इसीलिए इसको क्या कहते हैं, वर्ग संवृत संकुलन, Square close packing. तो इसमें Coordination Number आपको पता ही होगा कितना होता है, छह होता है। जो रिक्त स्थान होता है वो वाइड टेट्रागोनल, ये टेट्रागोनल इसकी आकृति होती है, वाइड रिक्त स्थान। इसके बाद आप, आपका आता है षटकोणीय संवृत संकुलन। इसमें देखिए पहली परत के जो कण थे दूसरी परत के कणों के साथ सीधी रेखा में थे, लेकिन इसमें पहली परत के जो कण हैं आपके, ये दूसरी परत के कण के साथ सीधी रेखा में नहीं है। तो इसको हम कहेंगे ये टाइप की परत, इसको बी टाइप की परत। अब देखिए ये तीसरी परत इसके साथ रेखा में है, तो ये भी ये टाइप की परत हो गई, ये बी टाइप की परत हो गई। तो इसमें देखिए कोई भी परमाणु हम लेते हैं, जैसे इसकी बात हम कर रहे हैं, अब ये निकटतम कितने परमाणुओं से टच कर रहा है, तो आप कहेंगे एक दो तीन चार पांच छह, छह परमाणुओं से टच कर रहा है, इसलिए इसका Coordination Number कितना होगा, छह होगा। अब देखिए इसकी आकृति, यानी ये जो परमाणु टच करें सबको आपस में क्या करेंगे, केंद्र को मिलाएंगे। तो आप यहां से देखेंगे कि एक प्रकार की क्या बन रही है, षटकोणीय हेक्सागोनल आकृति बन रही है। इसी कारण इसे क्या कहते हैं, हेक्सागोनल Close packing. तो इसमें हेक्सागोनल Close packing में Coordination Number कितना होता है, Coordination number, coordination number six, coordination number six होता है। इसमें Coordination Number फोर होता है। तो ये समझ में आया होगा। चलिए एक वीडियो चल रहा है, उसको देखकर आप जरूर समझ जाएंगे कि Square close packing और हेक्सागोनल Close packing होती क्या है। देखिए इसमें देखिए परमाणु किस प्रकार से व्यवस्थित हो रहे हैं, ये देखिए व्यवस्थित हो गए। अब इसमें आप देखेंगे कि जो आपका परमाणु है, जैसे इस बीच वाले परमाणु की हम बात कर रहे हैं, ये कितने परमाणुओं के संपर्क में है, तो आप कहेंगे चार, चार परमाणुओं के संपर्क में। इसमें कोई भी परमाणु लेंगे तो वो चार परमाणु के संपर्क में रहेगा। तो इसका Coordination Number, हिंदी में बोले तो समन्वय संख्या कितनी होती है, चार, क्योंकि एक परमाणु निकटतम कितने परमाणुओं के संपर्क में रहता है, चार परमाणुओं के संपर्क में रहता है। अब इसमें देखिए ये चारों मिलकर एक प्रकार की आकृति बना रहे हैं। ये कौन सी आकृति है आपके, वर्ग की आकृति है, इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, वर्ग संवृत संकुलन, Square close packing. इसमें देखिए परमाणु किस प्रकार से व्यवस्थित हो रही है। पहली परत, ये दूसरी परत आ गई इस पर। देखिए पहली परत के जो परमाणु है दूसरी परत के परमाणु के साथ एक रेखा में नहीं है, इसलिए पहली परत को ये टाइप और दूसरी परत को बी टाइप। अब ये तीसरी परत आ गई, तीसरी परत के जो परमाणु हैं पहली परत के परमाणु के साथ रेखा में है, इसलिए इसे देखिए रेखा में है, एक ही रेखा में, इसलिए इसे भी ए टाइप की परत कहेंगे। इसके बाद आ गई आपकी चौथी टाइप की परत, ये भी दूसरी टाइप की परत के साथ रेखा में है, तो इसलिए ये आपकी क्या हो गई, बी टाइप की ही परत हुई। अब इसमें आप देखेंगे कि एक परमाणु निकटतम कितने परमाणुओं के साथ संपर्क में है, तो इसमें देखिए ये जो आपका बीच का परमाणु है ये निकटतम कितने परमाणु के संपर्क में है, छः, इसलिए इसका Coordination Number, ये जो आपका Coordination Number कितना होता है, छः होता है, समन्वय संख्या छः होती है। अब इसमें ये बी ये बी इस प्रकार से परत है, तो इसे क्या कहते हैं, ये बी ये बी टाइप अरेंजमेंट। और छह परमाणु हैं, आप देखेंगे कि ये किस प्रकार की आकृति बना रहे हैं। अगर हम इसको मिलाएं, इसके केंद्र को, प्रत्येक परमाणु के केंद्र को जब मिलाएंगे तो एक प्रकार से आपकी हेक्सागोनल आकृति, षटकोणीय आकृति प्राप्त होगी, इसलिए इसे हम क्या कहते हैं, हेक्सागोनल Close packing, हिंदी में षटकोणीय संवृत संकुलन। देखिए अब जो है आप तीसरी प्रकार, तीसरे प्रकार का संकुलन पढ़ रहे हैं, त्रिविम में संकुलन। तो सबसे पहला जो है साधारण घनीय संकुलन। जैसे देखिए पहली परत आपकी ये क्या है, ये टाइप की परत है आपकी, ये सब क्या है, ये टाइप की परत है। अब देखिए इसके ऊपर क्या करें, जैसे ये है ऐसे रखते चले जाएं हम, तो हमें एक प्रकार की क्यूबिक सिस्टम ही प्राप्त होगी। ये दूसरी परत हो जाएगी और दूसरी के बाद ऐसे इसी के ऊपर तीसरी परत, चौथी परत, पांचवी परत, छठवीं परत, और इसी सब इसके ऊपर रखते जाएंगे गोले। तो ये तो आपका हो जाएगा साधारण घनीय संकुलन, Simple cubic packing. अब इसमें अगर एक कण की बात करें तो एक कण निकटतम छह कणों के संपर्क में रहता है, तो इसका Coordination Number कितना होता है, छः। इसका Coordination Number छः होता है। अब इसमें आते हैं तो इसमें सबसे पहले ये जो काले पेन से बनी है ये पहली परत है, पहली परत है, तो इसको हम कहते हैं ये टाइप की परत, ये टाइप की परत। और जो नीले पेन से बनी हुई है इसको हम क्या कहते हैं, बी टाइप की परत, बी टाइप की परत। अब देखिए तीसरी परत दो प्रकार से रखी जा सकती है और तीसरी परत के अनुसार ही षटकोणीय संवृत संकुलन और घनीय संवृत संकुलन आपका पाया जाता है। जैसे तीसरी परत क्या रखी जाए कि ये जो आपकी रिक्तियां हैं टेट्रागोनल, इस पर रखी जाए। देखिए ये आपकी इस पर, यानी ये क्या होगी, फर्स्ट परत जो आपकी पहली परत है उसके ऊपर ही क्या होंगे, तीसरी परत के परमाणु रहेंगे, यानी एक ही रेखा में रहेंगे। तो ये जो लाल वाला हो जाएगा ये ये टाइप की ही परत हो जाएगी। तो अरेंजमेंट कैसा होगा, पहली परत ये, दूसरी परत बी, तीसरी परत ये, यानी ये बी ये बी अरेंजमेंट होगा। तो अगर टेट्रागोनल Voids में अगर हम रेड वाले कण को क्या रख करेंगे, रखेंगे, तो आपको क्या प्राप्त होगा, षटकोणीय संवृत संकुलन। और ये देखिए इसमें एक आपका और है, ये जो रिक्ति है ये बीच में, अगर इस पर हम क्या करें, कण को रखें, जैसे इधर से देखिए यहां, यहां हमने क्या किया, कण को रखा, ये देखिए ये ये आपका कण हो गया क्या, यहां रखे रहे। तो इसमें देखिए पहली परत ये जो है काले पेन से बनी हुई है, दूसरी नीले से और चौथी लाल से। इनमें देखिए कोई भी एक रेखा में नहीं है, यानी परमाणु क्या है, एक रेखा में नहीं है। ये ऑक्टाहेड्रल Voids है, इस पर रखे हुए। तो इसको हम क्या कहेंगे, ये तो आपकी ये टाइप की परत हो जाएगी जो काले इसके से बनी हुई है, और ये हो जाएगी बी टाइप की परत, और जो लाल से बन रही वो कौन सी परत हो जाएगी, सी टाइप की परत। तो इसे हम क्या कहेंगे, ये B C A B C arrangement, ये B C A B C arrangement.
तो इन दोनों के अनुसार, यानी जब ये तीसरी परत के परमाणु कहाँ पर रखे जाएं, टेट्रागोनल Voids पर, तो आपको H C P hexagonal close packing मिलती है। और जब यही तीसरी परत के परमाणु कहाँ रखे जाएं, ऑक्टाहेड्रल Voids पर, तो कौन से परमाणु आपको प्राप्त होंगे, C C P clo cubic close packing, या इसे क्या कहते हैं, F C C face centred close packing. इसको आप वीडियो के द्वारा अच्छे से समझ सकते हैं। चलिए देखिए वीडियो। इसमें देखिए ये रिक्त स्थान जो है इसे Voids कहते हैं, और जब ये चार परमाणु के बीच में रिक्त स्थान होता है तो इसे टेट्राहेड्रल Voids कहते हैं। देखिए चार परमाणु के बीच जो खाली स्थान है। अब आप आगे देखेंगे तो जब छह परमाणुओं के बीच, ये देखिए छह परमाणु, अब इन छह परमाणु के बीच जो खाली स्थान बच रहा है उसे ऑक्टाहेड्रल Voids कहते हैं। तो ये खाली स्थान केवल दो ही प्रकार के होते हैं, एक टेट्राहेड्रल और एक ऑक्टाहेड्रल। जब चार परमाणुओं के बीच बने तो उसे टेट्राहेड्रल कहेंगे, और जब छह परमाणुओं के बीच बनेगा तो उसे क्या कहेंगे, ऑक्टाहेड्रल Voids. देखिए इसमें परमाणु किस प्रकार से व्यवस्थित हो रहा है। ये दूसरी परत पहली परत पर रखी गई। अब देखिए इसमें पहली और दूसरी परत के परमाणु आपस में एक ही रेखा में है, तीसरी चौथी परत के परमाणु भी उसी प्रकार से हैं, और इसमें एक परमाणु निकटतम छह परमाणुओं के साथ क्या रहता है, संपर्क में रहता है, इसलिए इसका Coordination Number छः होता है। ये देखिए सब ये ये टाइप की परतें हैं, इसलिए इसे ये ये टाइप अरेंजमेंट कहते हैं, या फिर इसे सिंपल क्यूबिक अरेंजमेंट कहते हैं। देखिए ये आपका सिंपल क्यूबिक क्या है, लैटिस है, ये इसी अरेंजमेंट से बना हुआ था। दूसरा आपका है, ये देखिए परमाणु किस प्रकार से व्यवस्थित हो रहे हैं, इस पर ये आपकी आ गई दूसरी परत, ये तीसरी परत, चौथी परत। अब इसमें जब आप देखेंगे, ये देखिए पहली परत में कुछ खाली स्थान है, देखिए त्रिकोणीय स्थान आपको दिखाई दे रहे हैं, ये देखिए। अब इसी पर क्या होंगे, दूसरी परत के परमाणु आकर स्थिर हो जाएंगे। ये देखिए दूसरी परत के परमाणु जब स्थिर हो गए, अब जब आप दूसरी परत में देखेंगे तब आपको दो प्रकार की रिक्तियां यानी दो प्रकार के खाली स्थान आपको दिखाई देंगे। ये जो आपका एक सफ़ेद दिखाई दे रहा, देखिए ये जो आपका रिक्त स्थान है, ये आप अगर ध्यान से देखेंगे तो ये छह परमाणुओं से मिलकर बना हुआ है। ये जो सफ़ेद वाला छह परमाणुओं से मिलकर बना हुआ है, तो इसे ऑक्टाहेड्रल Voids कहते हैं। और इसमें जो आप दूसरा देखेंगे तो ये आपका है, ये ये जो खाली स्थान है आपका चार परमाणुओं से मिलकर बना हुआ है, तो इसे क्या कहते हैं, टेट्राहेड्रल Voids. तो जब इसमें थ्री डी में अरेंजमेंट किया जाता है तो एक बार ऑक्टाहेड्रल पर परमाणु को रखा जाता है और एक बार टेट्राहेड्रल Voids पर परमाणु को रखा जाता है। तो उस प्रकार से दो प्रकार के आपके क्यूबिक सिस्टम प्राप्त होते हैं। तो सबसे पहले परमाणु जो है टेट्राहेड्रल Voids पर रखकर एच सी पी का निर्माण कैसे करते हैं, ये देखिए, ये देखिए परमाणु जो है टेट्रागोनल Voids पर रखे गए, ये देखिए।
तो इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो आपकी परत ए परत बी अलग है और तीसरी परत परत ए के साथ एक ही रेखा में है। तो इसे हम कहते हैं A B A B arrangement, A B A B arrangement. अब देखिए इसमें परमाणु किस प्रकार से व्यवस्थित रहते हैं। ये देखिए, जब आप इसको ध्यान से देखेंगे तो ये देखिए, ये जो ऊपर और नीचे वाली परत के परमाणु हैं ये एक ही रेखा में रहते हैं। ये देखिए एक ही रेखा में रहते हैं और एक परमाणु निकटतम बारह परमाणु के साथ संपर्क में रहता है। जैसे इस परमाणु की अगर हम बात करें तो कितने परमाणु के संपर्क में, छह परमाणु तो इसके बगल में हो गई ये, और तीन ऊपर और तीन नीचे, यानी ये कितने परमाणु के साथ संपर्क में है, बारह। तो इसका Coordination Number कितना होता है, बारह। ये देखिए Coordination Number बारह। अब दूसरे बाय कवरिंग ऑक्टाहेड्रल Voids. अब देखिए ये आपकी क्या है, ऑक्टाहेड्रल Voids, ये हमने यहाँ आपको बताया था ना ऑक्टाहेड्रल Voids. अब एक बार क्या होंगे परमाणु इस पर व्यवस्थित किए जाएंगे तो आपको कौन सी पैकिंग प्राप्त होगी, C C P, close cubic packing. देखिए परमाणु रखे जा रहे हैं ये। अब देखिए इसमें तीनों परतों में से कोई भी परत संरेखित नहीं है, यानी ये बी सी तीसरी परत अलग से प्रकार की परत हो गई और जो चौथी परत आएगी वो ये के साथ रेखा में रहेगी। तो इस प्रकार के पैटर्न को हम क्या बोलते हैं, A B C A B C pattern. और इसका स्ट्रक्चर देखिए कैसे होता है, ये इस प्रकार से इसका स्ट्रक्चर होता है। ये देखिए, अब इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई देगा, ये तो छः आपके वैसे रहेंगे, लेकिन तीन जो नीचे का है देखिए ये दो आपके सामने है, एक आपके पीछे है, और जो ऊपर वाली परत का है एक सामने है और दो पीछे हैं। तो इसमें जो है तीनों परत, ये यानी ये आपकी तीसरी परत है और ये आपकी पहली परत है, इनमें दोनों के परमाणु क्या होंगे, आपस में एक ही रेखा में नहीं होंगे, लेकिन इनका जो Coordination Number होगा वो बारह ही होगा। जैसे देखिए ये व्यवस्थित हो गए, ये व्यवस्थित हो गए, तो एक परमाणु निकटतम बारह परमाणु के साथ संपर्क में है, तो इसका Coordination Number बारह। और इस प्रकार की पैकिंग को क्या कहेंगे, F C C P, F C C या C C P, close cubic packing या फिर फेस सेंटर्ड cubic packing. देखिए अब ये आपके चौथे प्रकार का अरेंजमेंट है। इसमें क्या होते हैं, जो पहली परत यानी आपकी ये क्या है, फर्स्ट परत है, ये प्रकार की परत। तो इसमें ये प्रकार की परत में कोई भी कण आपस में टच नहीं करता है। और बी प्रकार की परत देखिए किस प्रकार से व्यवस्थित रहती है, इसके ऊपर जो ये खाली स्थान है, ये हो गया, ये हो गया। बी प्रकार की भी परत इसमें क्या होती है, टच नहीं करते एक दूसरे से। ये इस प्रकार से इसमें परमाणु क्या होते हैं, स्थित रहते हैं। इसको हम क्या कहेंगे, बी बी लेयर यानी बी परत। अब अगर हम तीसरी परत रखें तो कहां रखेंगे, यही रखेंगे इसके ऊपर। ये देखिए तीसरी परत जो होगी आपकी यही रहेगी। देखिए यानी ये भी किस प्रकार की परत हो जाएगी, यही प्रकार की परत हो जाएगी। अब आप देखेंगे चार परमाणु नीचे हैं, एक ब्लू वाला ऊपर है और चार परमाणु फिर क्या हो गए, ऊपर ब्लैक वाले। तो ये आपकी किस प्रकार की आकृति बना रही है, अंतः केंद्रित घनीय, यानी आठ कण तो आपके कोनों पर हो जाएंगे और बीच में एक कण हो जाएगा, ये जो नीला वाला है। तो इस प्रकार से आपको कौन सी आकृति प्राप्त हो जाएगी, अंतः केंद्रित घनीय आकृति। और इसे क्या कहेंगे, अंतः केंद्रित घनीय संकुलन या BCC, body centred cubic packing. तो मैं आशा करता हूं कि ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक रिवीजन इसमें ये कर लेते हैं कि किस प्रकार का इसमें अरेंजमेंट होता है। तो देखिए इसमें जो अरेंजमेंट होता है सब में, देखिए पहली भी परत बराबर, दूसरी भी परत बराबर, सब में कौन सा अरेंजमेंट, ये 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 टाइप अरेंजमेंट। इसमें देखिए पहली परत बरा, पहली परत तीसरी परत के बराबर है, दूसरी परत भिन्न है। तो इसमें कौन सा अरेंजमेंट पाया जाएगा, ये बी, ये बी, ये अरेंजमेंट पाया जाएगा। इसमें देखिए दो ही परतें क्या है, तीसरी परत ये पर, मतलब पहली परत के क्या हो जाएगी, बराबर हो जाएगी। तो उसमें कौन सा अरेंजमेंट पाया जाएगा, ये बी, ये बी, इस प्रकार से अरेंजमेंट इसमें पाया जाएगा। अब बात करते हैं Coordination Number यानी समन्वय संख्या। तो इसमें मैंने आपको बताया समन्वय संख्या कितनी होती है, छह होती है, समन्वय संख्या छह होती है। इसमें समन्वय संख्या कितनी होगी, बारह होगी, समन्वय संख्या बारह। इसमें भी समन्वय संख्या बारह ही होगी। और इसमें देखिए समन्वय संख्या जो होगी, एक कण आप देखेंगे तो कितने कणों से टच कर रहा है, एक कण। कोई भी कण लेंगे तो वो निकटतम अपने चार कणों या आठ कणों से क्या कर रहा है, टच कर रहा है। तो इसकी समन्वय संख्या क्या होगी, आठ होगी। चार पीछे और चार ऊपर यानी आठ। तो एक कण आठ कणों से टच कर रहा है तो इसकी समन्वय संख्या आठ। नमस्कार, मेरा नाम है शिवपूजन चौहान और अभी आप देख रहे थे हमारा YouTube channel education the third eye. यदि ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।